नमस्कार, Aaryaa News देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ पल्लवी सिंह। रुक करेंगे इस वक्त की बड़ी खबरों की ओर। उत्तर प्रदेश के वाराणसी में स्थित बहुचर्चित gyanvapi masjid के अंदर वीडियोग्राफी सर्वे का काम शनिवार से ही शुरू हो चुका है और अब कोर्ट कमिश्नर समेत सभी पक्ष मस्जिद के परिसर के अंदर जा चुके हैं। तो वहीं काशी विश्वनाथ मंदिर से पहले करीब 800 मीटर की दूरी पर थाना चौक के पास सभी लोगों को रोक दिया गया। यहाँ भारी संख्या में पुलिस फोर्स भी तैनात की गई है। साथ ही वाराणसी कोर्ट ने किसी भी हालत में सर्वे की कार्रवाई को न रोकने के निर्देश दिए। अगर कोई बाधा उत्पन्न होती भी है तो सख्त कार्रवाई करने के निर्देश जारी किए जा चुके हैं। वाराणसी डीएम के द्वारा ऐसे निर्देश पहले से ही जारी किए गए हैं और इसके साथ साथ अब वाराणसी में स्थित gyanvapi masjid और श्रृंगार देवी मंदिर विवाद को लेकर कोर्ट के आदेश पर तीनों तहखानों का सर्वे अब पूरा हो चुका है। अब टीम पश्चिमी दीवार का सर्वे कर रही है और इसी बीच ये सर्वे इसके दौरान सांप निकलने से सनसनी फैल गई। अधिकारियों ने तुरंत ही सांप को पकड़ने वालों को यहां बुला लिया। और इसी बीच लखनऊ से एक बड़ी खबर सामने आ रही है। आपको बता दें कि लखनऊ से इस वक्त की बड़ी खबर, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह दो दिवसीय दौरे पर लखनऊ पहुंच गए हैं। बड़ी खबर इस वक्त की आपको बता दें, जहां पर राजनाथ सिंह दो दिवसीय दौरे पर लखनऊ आ पहुंचे हैं। पूंजी बाहर बाजार पर आयोजित एक कार्यशाला में शामिल होंगे राजनाथ सिंह और शाम साढ़े चार बजे चिकनकारी एसोसिएशन के कार्यक्रम में भी शामिल होंगे रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह। आपको बता दें कि केंद्रीय रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह पहुंचे हैं और इसी के साथ ही तमाम कार्यक्रमों में वो सम्मिलित होंगे। कई अन्य कार्यक्रम हैं जिसमें शामिल होने के लिए वो पहुंचे हैं और साथ ही साढ़े चार बजे एक खास कार्यक्रम में शामिल होंगे। लखनऊ से इस वक्त ही बड़ी और अहम खबर आप देख सकते हैं, तमाम सुरक्षा दस्ते के बीच रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह पहुंचे हैं लखनऊ, जहां पर राजनाथ सिंह के साथ साथ तमाम गाड़ियां और तमाम सिक्योरिटी के बीच रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह लखनऊ पहुंचे हैं। उनका ये दौरा है जहां पर पूंजी बिहार बाजार पर कार्यक्रमों में शामिल होंगे और इसी के साथ साथ कई अहम कार्यक्रम आज के दिन रखे गए हैं जिनमें शामिल होने के लिए राजनाथ सिंह यहां पर लखनऊ पहुंचे हैं। और इस बीच पश्चिमी दिल्ली के मुंडका में कल शाम को ही एक बिल्डिंग में आग लग गई। आग लगने की वजह से पूरी दिल्ली दहल उठी है, क्योंकि इस मामले में अब तक 28 लोगों की मौत हो चुकी है, जबकि एक दर्जन से अधिक लोग बुरी तरह झुलस गए। जबकि आपको बता दें कि करीब 50 से अधिक लोगों को रेस्क्यू किए जाने की खबर है। मृतकों की संख्या बढ़ने की आशंका भी जताई जा रही है। तो वहीं मारे गए लोगों में से दो लोगों की अभी तक पहचान भी नहीं हो सकी। 24 महिलाएं और 5 पुरुष समेत कुल 29 लोग अभी लापता बताए जा रहे हैं।
साथ ही आउटर दिल्ली के मुंडका क्षेत्र में मेट्रो के पिलर नंबर 545 के पास स्थित एक इमारत में शुक्रवार की देर शाम को ही भीषण आग लगने की घटना सामने आई थी। रात भर में रेस्क्यू अभियान चलाया गया और ये रेस्क्यू अभियान जारी है। यहाँ मौके पर चीख पुकार मची, लेकिन आपको बता दें कि हालाँकि मृतकों की संख्या बढ़ने की आशंका अभी भी जताई जा रही है। मिली जानकारी के मुताबिक 12 से अधिक लोग आग में झुलस चुके हैं और उनका इलाज संजय गांधी अस्पताल में चल रहा है। दिल्ली अग्निशमन विभाग के मुताबिक उन्हें शाम के करीब चार बजकर चालीस मिनट पर आग लगने की सूचना मिली थी। आग पर काबू पाने के लिए दमकल की 30 गाड़ियाँ मौके पर पहुँची और इसके साथ साथ पीड़ितों को तत्काल चिकित्सा सहायता प्रदान करने के लिए एंबुलेंस की सेवा भी मौके पर उपलब्ध कराई गई। हालाँकि फायर ब्रिगेड की मदद के लिए एनडीआरएफ की टीम भी मौके पर तैनात थी। बताया जा रहा था कि हादसे के वक्त इमारत में करीब 200 लोग हैं और इसके साथ साथ कमरे में 50 से 60 लोगों की मीटिंग हो रही थी, तभी आग लगी और आग ने इन्हें अपनी चपेट में ले लिया। बहरहाल खिड़कियों के शीशे तोड़कर लोगों को बाहर निकालने का काम किया गया है। तो वहीं भारत ने तत्काल प्रभाव से गेहूँ के निर्यात पर प्रतिबंध लगा दिया है। केंद्र सरकार ने शुक्रवार की देर रात को एक अधिसूचना जारी की और इस बात की जानकारी दी गई है कि स्थानीय कीमतों को काबू में रखने के लिए ये कदम उठाया गया है। आपको बता दें कि भारत दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा गेहूँ उत्पादक है। सरकार ने कहा कि पहले ही जरा जारी की जा चुकी ही लेटर ऑफ क्रेडिट के तहत गेहूँ निर्यात की अनुमति रहेगी। फरवरी के अंत में रूस द्वारा यूक्रेन पर आक्रमण के बाद से ही काला सागर क्षेत्र से निर्यात में गिरावट के बाद अब वैश्विक खरीदार गेहूँ की आपूर्ति के लिए भारत की ओर रुख कर रहे हैं। भारतीय वाणिज्य मंत्रालय की ओर से जारी की गई अधिसूचना में कहा गया है कि देश की समग्र खाद्य सुरक्षा का प्रबंधन करने और पड़ोसियों को और अन्य कमजोर देशों की जरूरतों का समर्थन करने के लिए केंद्र सरकार ने तत्काल प्रभाव से गेहूँ के निर्यात पर प्रतिबंध लगा दिया है। और इस बीच न्यूजीलैंड से खबर सामने आ रही है, जहाँ प्रधानमंत्री जैसिंडा अर्डर्न कोरोना वायरस से संक्रमित हो गई। उन्होंने खुद ही ये जानकारी दी। साथ ही जैसिंडा ने खुद को अपने ही एक घर में आइसोलेट कर लिया है। न्यूजीलैंड के प्रधानमंत्री ने बताया है कि उन्होंने संक्रमित होने से बचने के लिए बहुत सावधानी बरती, लेकिन फिर भी कोरोना वायरस पॉजिटिव हो गई हैं। बता दें कि न्यूजीलैंड के प्रधानमंत्री जैसिंडा अर्डर्न रविवार को ही अपने परिवार के साथ घर पर आइसोलेट हो गई हैं। रविवार को उनके मंगेतर क्लार्क गेफोर्ड कोरोना वायरस से संक्रमित पाए गए थे और जैसिंडा अर्डर्न ने भी कहा है कि हम रविवार से ही आइसोलेट हैं। मंगेतर क्लार्क गेफोर्ड और बेटी नेव भी कोरोना पॉजिटिव हो चुके हैं। साथ ही उन्होंने आगे बताया कि अगर कोई भी है जो कोरोना संक्रमित है और खुद को आइसोलेट कर रखा है तो मुझे उम्मीद है कि आप अपना अच्छे से ध्यान रखेंगे।
और इसी बीच वाराणसी के ज्ञानवापी परिसर का सच सामने लाने के लिए अदालत के आदेश पर सभी पक्षों की मौजूदगी में सर्वे की कार्रवाई जारी रही। पूरे परिसर की वीडियोग्राफी के लिए विशेष कैमरा और लाइट की व्यवस्था की गई है और ज्ञानवापी परिसर के आसपास जबरदस्त सुरक्षा व्यवस्था की गई। तहखाने से सर्वे की शुरुआत हुई और gyanvapi masjid में सर्वे की टीम ने एक तहखाने का ताला खोला। 10 बजे तक दूसरे तहखाने की चाबी नहीं मिली तो ताला तोड़ दिया गया और वीडियोग्राफी की गई। तहखाने में क्या मिला इसकी जानकारी फिलहाल अभी नहीं है, लेकिन एडवोकेट कमिश्नर की मौजूदगी में चल रहे सर्वेक्षण के दौरान पूरी टीम एक एक चीज का बारीकी से निरीक्षण कर रही है। डीजीपी और मुख्य सचिव पूरे मामले की मॉनिटरिंग कर रहे हैं और 12 बजे तक सर्वे का काम किया जाएगा। कमीशन की कार्रवाई में अवरोध करने वालों के खिलाफ एफआईआर भी दर्ज करने का सख्त विधिवत कार्रवाई की जाएगी और ज्ञानव्यापी सर्वे को लेकर वाराणसी कमिश्नरेट में अलर्ट भी जारी किया गया है। दरअसल सोशल मीडिया पर निगरानी रखी जा रही है इस दौरान और मंदिर के आसपास की सभी दुकानों को बंद करवा दिया गया है। मैदागिन और गदौलिया की ओर से ज्ञानवापी जाने वाले रास्ते को आम लोगों के लिए बंद कर दिया गया है। इस दौरान बाबा के भक्तों को गेट नंबर एक से मंदिर में प्रवेश दिलाया जा रहा है, जबकि काशी विश्वनाथ धाम क्षेत्र छावनी में तब्दील किया गया है। और गोंडा से रुकेंगे एक बड़ी खबर के लिए, जहाँ पर एक सिरफिरे आशिक का आतंक देखने को मिला है। गोंडा से एक दिल दहला देने वाली खबर सामने आ रही है, जहाँ पर सिरफिरे आशिक का आतंक देखने को मिला। इस शख्स ने पूरे परिवार को जिंदा जला दिया है। बता दें कि सिरफिरे आशिक ने पहले अपनी प्रेमिका और फिर उसके पूरे परिवार पर पेट्रोल छिड़क दिया, जिसके बाद दूसरों पर भी पेट्रोल डाला और खुद भी पेट्रोल खुद पर छिड़क लिया है और पेट्रोल डालने के बाद उसने माचिस से आग लगा दी है। आग में झुलसे आशिक की मौत हो गई तो वहीं सबकी स्थिति इस वक्त काफी गंभीर बताई जा रही है। बड़ी खबर इस वक्त की आपको गोंडा से बता रहे हैं, जहाँ पर एक सिरफिरे आशिक का कारनामा देखने को मिला है। यहाँ इस शख्स ने अपनी प्रेमिका पर पहले पेट्रोल डाला और उसके बाद उसके पूरे परिवार पर पेट्रोल डाल दिया और अब अंत में खुद पर भी पेट्रोल डाल दिया और माचिस से आग लगा ली है। इस पूरी दुर्घटना के दौरान सिरफिरे आशिक की मौत हो गई, जबकि बाकी लोगों की स्थिति इस वक्त काफी नाजुक बताई जा रही है। सब आग में झुलस चुके हैं और ये गोंडा से मामला सामने आया है, जहाँ पर प्रेम प्रसंग के चलते इस पूरे घटनाक्रम को अंजाम दिया गया, जहाँ एक आशिक ने पहले खुद पर अपनी प्रेमिका पर पेट्रोल डाला, फिर उसके परिजनों पर और उसके बाद खुद पर पेट्रोल डालकर आग लगा ली है।
मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ तीन दिवसीय दौरे पर शनिवार को गोरखपुर पहुंचेंगे। यहां वो महंत दिग्विजयनाथ स्मृति पार्क में एक करोड़ रुपए की विकास परियोजनाओं का शिलान्यास और लोकार्पण करेंगे। जनसभा करके वो सरकार की उपलब्धियां भी गिनाएँगे। साथ ही जानकारी के मुताबिक मुख्यमंत्री शनिवार दोपहर के बाद से रामगढ़ ताल क्षेत्र स्थित ब्रह्मलीन महंत दिग्विजयनाथ पार्क में जनसभा को संबोधित करेंगे। इसके पहले गोरखपुर औद्योगिक विकास प्राधिकरण की एक करोड़ की परियोजनाओं का लोकार्पण और शिलान्यास किया जाएगा, जिसमें करीब अड़सठ करोड़ की सड़क, पुलिया और जल निकासी संबंधित परियोजनाओं का लोकार्पण शामिल है। तो वहीं बीटी रावत में सब सेंटर समेत करीब पिचहत्तर करोड़ की विभिन्न परियोजनाओं का शिलान्यास भी सीएम योगी आदित्यनाथ करेंगे। मुख्यमंत्री अपने इस दौरे की सूचना के बाद विभागीय अधिकारी तैयारी में भी जुट चुके हैं। मुख्यमंत्री शनिवार को कुशीनगर और गोरखपुर के अलग-अलग कार्यक्रमों में भी हिस्सा लेंगे और फिर वो गोरखनाथ मंदिर में ही रात को विश्राम करेंगे। रविवार की सुबह वो गोरखनाथ मंदिर परिसर में स्थित हिंदू सेवा आश्रम में जनता दरबार लगाएँगे, जहां सीएम योगी आदित्यनाथ फरियादियों की समस्याएँ सुनेंगे। मुख्यमंत्री विकास कार्यों की समीक्षा भी कर सकते हैं। तो वहीं सोमवार की सुबह वो कुशीनगर जाएँगे, जहां से वो लखनऊ के लिए रवाना होंगे। और इस बीच महाराष्ट्र के अमरावती से निर्दलीय सांसद नवनीत राणा ने आज शनिवार को दिल्ली के कनॉट प्लेस में स्थित एक प्राचीन हनुमान मंदिर में हनुमान चालीसा का पाठ किया है। इस दौरान नवनीत राणा के साथ उनके पति रवि राणा भी मौजूद रहे और प्राचीन हनुमान मंदिर पहुँचने से पहले नवनीत राणा ने पदयात्रा भी की। बता दें कि सांसद नवनीत राणा और उनके पति रवि राणा को अप्रैल में तब गिरफ्तार किया था जब उन्होंने महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे के आवास मातोश्री के बाहर हनुमान चालीसा पढ़ने का ऐलान किया था। फिलहाल दोनों ही जमानत पर रिहा हो चुके हैं और सांसद नवनीत राणा ने कहा है कि महाराष्ट्र से शकुनी और अपशकुनी के संकट को दूर करने के लिए हनुमान चालीसा का पाठ किया है। जान लें कि हनुमान चालीसा विवाद के बाद नवनीत राणा और उनके पति के खिलाफ राजद्रोह का केस दर्ज किया था। हालाँकि हाल ही में सुप्रीम कोर्ट राजद्रोह कानून पर रोक लगा चुका है और इसकी समीक्षा के लिए केंद्र सरकार को निर्देश दिए गए हैं। और खबर अयोध्या से जुड़ी है, जहाँ पर राम मंदिर निर्माण समिति की दो दिवसीय बैठक शनिवार से शुरू होने जा रही है। इस बैठक में शामिल होने के लिए मंदिर निर्माण समिति के अध्यक्ष नृपेक्ष मिश्रा शुक्रवार को मंदिर पहुँचे और अयोध्या वो पहुँचे हैं, जहाँ पर हनुमानगढ़ी में दर्शन पूजन पहले उन्होंने किया, जिसके बाद शनिवार और रविवार वो दो दिनों के लिए राम मंदिर निर्माण कार्य की समीक्षा करेंगे। मंदिर निर्माण कार्य की समीक्षा बैठक हर महीने आयोजित की जाती है। आपको बता दें कि इसी क्रम में मई महीने की बैठक जो है वो अब शनिवार से शुरू होगी, जहां श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट के सदस्य डॉक्टर अनिल मिश्रा ने बताया है कि दो दिन बैठक में मंदिर निर्माण की प्रगति और भावी योजनाओं पर मंथन किया।